इस लेक्चर के अंदर आपको बताऊंगा कि Standard Deviation जब वन होती है तो कितना डेटा उसके अंदर आता है, Standard Deviation की वैल्यू जब टू होती है तो उसमें कितना डेटा आता है, Standard Deviation की वैल्यू जब थ्री होती है तो उसमें कितना डेटा आता है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये अजम्पशंस हैं based on different statistical analysis और स्टैटिस्टिकल टेस्ट, जिनकी डिटेल में मैं अभी नहीं जाऊंगा, but later on we will dive into it. Let's see let's see कि होता क्या है ये और किस तरीके से अकर होती है ये चीज़। मैंने बोला कि अगर मेरे पास कोई डेटा है, डेटा है, इसके ऊपर अगर मेरी Standard Deviation, जिसे हम एस टी डी भी बोलते हैं और एस डी भी बोलते हैं, अगर ये वन है, ठीक है, सो इसके अंदर जो डेटा होगा वो सिक्सटी एट परसेंट डेटा होगा। It will contain sixty eight percent of the total data, इस डेटा का सिक्सटी एट। और यही चीज़ अगर मेरे पास टू है तो मेरे पास जो डेटा होगा वो नाइन्टी फाइव परसेंट डेटा इसके अंदर होगा, ठीक है। और अगर मैं इसी को और डिटेल में देखूं तो मेरे पास जब Standard Deviation की वैल्यू मीन से डिफरेंस की मैं बता रहा हूं तीन होगी तो this will contain ninety nine point seven percent of the data, ठीक है। अब इन तीन चीज़ों को किस तरीके से हम देखते हैं, मैं आपके सामने एक डायग्राम लेके आता हूं और उसके ऊपर फिर हम डिबेट करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से ये डायग्राम हमें Standard Deviation को और भी समझने में हेल्प आउट कर सकती है। And this thing can actually tell us कि किस तरीके से डेटा जो है वो डिवाइड होता है। से फॉर एग्जांपल ये हमारे पास मीन है, ठीक है, ऑब्वियसली ये म्यू है तो ये पॉपुलेशन मीन है अभी इस वक्त, बट we will see कि किस तरीके से ये काम करता है। अगर normal distribution हो, यानी कि गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि हमारे डेटा का सेंटर जो है उसके इर्द गिर्द ये बेल कर्व बन रही हो, इस चीज़ को बोलते हैं normal distribution. ये अजम्पशन सिर्फ normal distribution के लिए है, जिसे हम गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन या normal distribution कहते हैं। गॉसियन और normal distribution, standard normal distribution भी इसे बोलते हैं, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है, ये डेटा किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है उसको बोलते हैं, ठीक है। अगर हमारा डेटा, इसका मेन सेंटर है ये वाला, और इसके इर्द गिर्द इस तरीके से ये वाला डेटा एक बेल कर्व बना रहा है, बेल बना रहा है, इसको हम बोलते हैं कि ये हमारे पास नॉर्मल डेटा है, normal distribution है या गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर हमारे पास अब normal distribution है ना, तब हमारे पास ये सारी की सारी कंडीशंस पूरी होंगी, ठीक है। अब हम देखते हैं normal distribution हमारी किस तरीके से शो करती है, वी विल सी that. अगर Standard Deviation वन है हमारे पास, ठीक है, तो हमारे पास क्या होगा, सिक्सटी एट परसेंट डेटा इसके अंदर आ रहा होगा।
अगर Standard Deviation 2 है, इसका मतलब ये है कि 95% डेटा आ रहा है। इसका मतलब ये भी हुआ कि 68% डेटा यहाँ पे आ रहा है हमारे पास, ठीक है, इतना जो Standard Deviation 1 यानी कि राइट साइड पे भी 1, लेफ्ट साइड पे भी 1, जिसको म्यू माइनस सिग्मा भी बोला जाता है। मिसाल के तौर पे पॉपुलेशन और सैंपल, सॉरी इसका वेरिएंस जो है म्यू, यानी म्यू हमारे पास है मीन और ये सिग्मा इसका वेरिएंस, ठीक, आ, standard deviation, sorry not variance, is standard deviation. तो ये हमारे पास Standard Deviation जब 1 होगी तो हमारे पास क्या होगा, लुक, और जब 2 होगी हमारे पास Standard Deviation तब क्या होगा, यानी कि म्यू से, यानी कि मीन से जब हम 3 हट जाएंगे Standard Deviation तो क्या होगा, एंड this shows कि आपका डेटा जो है वो 99.7% 3 तक होगा। पहला जो है हमारा ये पॉइंट, दूसरा ये पॉइंट और तीसरा ये पॉइंट। अब आपने देखा कि हमारे पास Standard Deviation इतना अच्छा रोल प्ले कर रही है जो आई क्यू आर प्ले कर रहा था। अगर आई क्यू आर मेथड के थ्रू हम चेक कर सकते हैं कि आउटलायर कैसे आते हैं, तो we can also use this kind of distributions जो हमारे पास आ रही है, और हम और भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि डेटा हमने कितना लेना है। यही तो चीज़ बताई गई थी ना आपको कि जितनी Standard Deviation की वैल्यू, इफ Standard Deviation की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो, ग्रेटर देन 1 या ग्रेटर देन 3 या ग्रेटर देन 4 या इस तरीके से standard normal distribution में आए, तो आपका डेटा कुछ इस तरीके से होगा, यानी कि आपका डेटा बम्पी हो जाएगा, ठीक है। अगर बिल्कुल इस तरीके से है तो यहाँ पे भी आपकी Standard Deviation जो है बहुत कम आएगी। But you need to be very careful कि डेटा की Standard Deviation और normal distribution के अंदर अगर आपकी Standard Deviation देखी जाए तो आपके पास क्या डेटा की परसेंटेज आती है when you deal with the Standard Deviation. इसके अलावा हमारे पास इसको शो करने के लिए एक और ग्राफ भी है which I can show you कि किस तरीके से Standard Deviation जो है वो काम करती है। Just a minute, I will just copy that plot here. So ये हमारे पास एक और प्लॉट आ जाएगा। इस प्लॉट के ऊपर अगर आप गौर करें तो ये है जी हमारे पास पॉपुलेशन मीन है, ठीक है, ये वाला सेंटर में, इसकी राइट साइड पे भी 34% डेटा, यहाँ पे भी, जिसको मिला के मैं 68 बोल रहा था, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप और पीछे जाएं तो आपके पास साढ़े तेरह, साढ़े तेरह दोनों साइडों पे ऐड हो जाएगा, which will make it 95% data, ठीक है, Standard Deviation 2 में ये जो आपके पास पिंकिश, पिंकिश कलर आ रहा है, ठीक है, ग्रीन कलर जो है ये शो कर रहा है Standard Deviation 1 which will contain 68%, ये Standard Deviation 2, Standard Deviation 3 क्या करेगी, ये हमारे पास आपको जो डेटा देगी that would be equal to 2.35% which will show us around 99.7% data.
ठीक है। सो इस तरीके से हमारे पास ये वाला डेटा आ जाएगा and then we can have an idea कि हमारे पास जो Standard Deviation है वो किस तरीके से मूव करती है, ठीक है। सो अब आपको समझ आ गई होगी कि Standard Deviation जो है normal distribution के अंदर कैसे मूव करती है और Standard Deviation किस तरीके से इंपॉर्टेंस शो करवाती है डेटा की। And we can use different kind of method जैसे कि Z score method and there are many other methods जो आउटलायर्स को रिमूव भी कर सकते हैं using this kind of techniques. अब आपको Standard Deviation का भी पता चल गया होगा, Standard Deviation मीन से कितने फासले पर क्यों होती है और डेटा किस तरीके से आता है। इंटर क्वार्टाइल range में हमने चार हिस्सों में डेटा डिवाइड कर लिया था, that was another thing. और हमने फिर range देखी जिसमें सारे का सारा डिस्पर्शन आ रहा है। इस तरीके से हमें सेंट्रल टेंडेंसी और डिस्पर्शन जो है वो दोनों अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गए। अब आपका अगर कोई क्वेश्चन है you can write down in the comment section and I will try to actually explain these things. Hopefully तो आपका क्वेश्चन जो है उनके मैं आंसर कमेंट सेक्शन में करता हूँ। बट मीन वाइल अगर आपने इस वीडियो को, इस लेक्चर को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ डू इट। अगर आप पहली दफ़ा देख लें तो सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने पूरे के पूरे कोर्स के लिंक दिए हुए हैं और आजकल जो हमारा कोर्स चल रहा है वो छः माह data science का कोर्स है जो बिल्कुल फ्री है। You can find the link below in the description. और जब ये वीडियो दोबारा से बाद में अपलोड होगी तो आई बटन के ऊपर यहाँ पे नहीं, यहाँ पे करके आई बटन के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे के सारे लिंक्स मिल जाएंगे कोर्सेज के। समझ आ गई है? ओके, अगले लेक्चर में मिलते हैं फिर।